ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
पूर्वजों ने जो हमारी उपलब्धियाँ शिक्षक मा-, शिक्षा के माध्यम से इस डिपार्टमेंट में हमारे लिए जोड़ी हैं, वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएंगी।
और हमारी जीवन भर की पूंजी जो एनपीएस में कट रही है वो शेयर बाजार, बाजार में सरकार ऐसे ही लगा देगी, उसमें हमारे, हमें पता ही नहीं हमारा पैसा लग कहाँ रहा है।
बहुत सारे आंदोलन और धरने प्रदर्शन हो रहे हैं और उनका कुछ कोई भी निर्णय हो नहीं पा रहा, कुछ भी परिणाम नहीं निकल पा रहे।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस उमस भरे मौसम में भी यहाँ उपस्थित हुए और इस धरने में हमारे साथ हैं। धरने प्रदर्शन में आजकल लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने पीछे हट रहे हैं, न जाने क्यों। बहुत सारी समस्याएं हैं, अब ज़्यादातर धरने में वही जुड़ते हैं जिनकी कुछ समस्याएं होती हैं। अगर आप धरना प्रदर्शन में सहयोग नहीं करेंगे, हमारे पूर्वजों ने जो हमारी उपलब्धियां शिक्षक मा-, शिक्षा के माध्यम से इस डिपार्टमेंट में हमारे लिए जोड़ी हैं, वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएंगी। उसी के परिप्रेक्ष्य में आज फिर से धरना है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षक संघ ठाकुराई गुट का जनपद शामली में।
2005 में एक और, अ, आदेश आया, पुरानी पेंशन खत्म कर दी गई और वो वास्तव में इतना बड़ा कुठाराघात हमारे, मैं शिक्षक साथियों की बात ही नहीं कहूंगा, जितने भी हमारे सरकारी कर्मचारी हैं उनके ऊपर इतना बड़ा कुठाराघात है कि एक व्यक्ति जो पैदा होकर के अपनी पढ़ाई करता है, थोड़ा बड़ा होता है, अपनी पढ़ाई लिखाई में अपना समय व्यतीत करता है, उसके बाद में जब उसको थोड़ा सा जिम्मेदारी आती है तो अपनी नौकरी की तलाश में होता है और नौकरी मिलने के बाद में जब वो उस अवस्था में दोबारा आ जाता है कि जहाँ पर फिर दु-, अ, उसे सहारे, सहारे की ज़रूरत होती है, यानी कि जब वो सेवानिवृत्त होता है तो वहाँ पर उसके लिए पेंशन सबसे बड़ा सहारा होता है। लेकिन सरकार ने वो हमारी पेंशन भी, हमारे साथियों की पेंशन भी अप्रैल 2005 के बाद ख़त्म कर दी और हमारी जीवन भर की पूंजी जो एनपीएस में कट रही है वो शेयर बाजार, बाजार में सरकार ऐसे ही लगा देगी, उसमें हमारे, हमें पता ही नहीं हमारा पैसा लग कहाँ रहा है। तो वास्तव में ये शिक्षकों के साथ में और हमारे सरकारी कर्मचारियों के साथ में बहुत बड़ा अन्याय है और इसके लिए आवाज़ उठ रही है और निश्चित रूप से वो आवाज़ पूरे प्रदेश, पूरे देश भर में है और उसका ही परिणाम है कि कई प्रदेश में इस ओपीएस, ओपीएस पुरानी पेंशन के ऊपर सरकारें भी बदल गई हैं। तो बिल्कुल इसमें निश्चिंत हमें भी रहना है और संघर्ष करना है कि हम भी एक न एक दिन पुरानी पेंशन बिल्कुल लेकर के रहेंगे।
पुरुषोत्तम मास, पुरुषोत्तम मास।
टीचर्स की बहुत सारी डिमांडें हैं जिन पर सरकार कोई ध्यान नहीं दे रही, तो इसी के लिए हमें आज आना पड़ा। और अभी हमारे जो अध्यक्ष जी थे उन्होंने बताया कि 27 मांगें हमारी ऐसी हैं जिन पर हमें आज विचार करना और ज्ञापन देना है।
तो जैसे कि धरने चल रहे हैं तो मांगे क्यों नहीं मानी जा रही है, इसके पीछे क्या कारण है और अध्यापकों को कितनी दिक्कतों का सामना इन चीज़ों मांग ना मानने के?
ये शासन की मंशा ये है कि लोग ऐसे ही जो है चुप बैठ जाएंगे धीरे धीरे, क्योंकि ऐसा ही हो रहा है। बहुत सारे आंदोलन और धरने प्रदर्शन हो रहे हैं और उनका कुछ कोई भी निर्णय हो नहीं पा रहा, कुछ भी परिणाम नहीं निकल पा रहे। लेकिन हम इसमें कोशिश करेंगे कि हमारे जो नए साथी जो एनपीएस में है उनका हिसाब किताब भी बड़ा गड़बड़ है सारा का सारा, इस ज़िले का कम से कम बहुत ज़्यादा गड़बड़ है और उसमें कोई हिसाब किताब कोई लेजर बना हुआ नहीं है। तो हम ये कोशिश करेंगे कि उसका निराकरण हो। इसमें अभी हमारे जो है पहले जो साथी रिटायर हुए एनपीएस वाले, तो उनकी जो पेंशन है आप ताज्जुब मानोगे वो 1500-1800 रुपये पर मंथ केवल बनी है। हाँ जो रिटायर हुए हैं, हाँ, उन्हें इतनी कम पेंशन मिली है।
अच्छा, जो अभी रिटायर हुए हैं फिलहाल न्यू पेंशन स्कीम के तहत उनको
आप ये देखिए कि एक मजदूर की मजदूरी भी नहीं पड़ती, इतनी कम पेंशन, 1500
पंद्रह सौ रुपये महीना के हिसाब से भी।
हाँ, पर मंथ।
1800,
और बाकी अगर जब आपके अकाउंट से कटता है पैसा तो वो कितना?
और वो शिक्षक हुए जिनकी सैलरी लगभग पिछहत्तर हजार के आसपास थी, वो इतनी सैलरी लेने वाले पंद्रह सौ पेंशन पा रहे हैं एनपीएस में।
हाँ तकरीबन ये था। तो बड़ा दुखदाई प्रकरण है ये।
और वास्तविक स्थिति क्या है कि आप किसी भी माध्यमिक विद्यालय का अगर जाके आप आकलन करेंगे तो वहाँ पर जितने भी बच्चे जो पढ़ते हैं, जो शिक्षा लेते हैं, वो बहुत ही गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं। क्योंकि आज की डेट में जो ये प्राइवेटाइजेशन एजुकेशन का हुआ है, सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड, जिनके पास जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके बच्चों के तो लिए एजुकेशन अलग ही है, वो आईसीएसई सीबीएसई बोर्ड में। लेकिन जो गरीब वर्ग है, जो उतना पैसा अफोर्ड नहीं कर सकते, वो बच्चे इन विद्यालयों में आएंगे। और वहाँ पर स्थिति क्या है, मैं दिसंबर 2004 में वीवी इंटर कॉलेज में मैंने ज्वाइन किया था, और जब मैंने ज्वाइन किया था मेरे यहाँ पे सत्तावन टीचर तब कार्यरत थे, सत्तावन शिक्षक थे। मेरा नंबर, मैं लेक्चरर था, सोलहवां नंबर मेरा था लेक्चरर्स में। और आज की डेट में हमारे यहाँ केवल उनतीस टीचर कार्यरत हैं, उनतीस उनतीस शिक्षक कार्यरत हैं।
सत्तावन में से।
सब रिटायर होते गए, नई भर्ती हो नहीं रही है। तो ऐसी स्थिति में मेरे यहाँ पर अगर किसी गणित का कोई टीचर नहीं है तो बच्चे को कौन गणित पढ़ाएगा? फिर दूसरी स्थिति क्या है, सरकारी स्कूल में पैसा कहीं से आ नहीं सकता, कहाँ से करेंगे? तो ये बहुत ही दयनीय स्थिति है इन विद्यालयों की। अभी जिला विद्यालय निरीक्षक महोदय आ गए। अरे सर,
अच्छा, ज्ञापन दोगे आप?
नितिन इससे भी कर ली भाई।
कैप्टन साहब।